हेलो फ्रेंड्स मैं तन्वीर हमद और आप देख रहे हैं यह मेरा चैनल टियार बादुकूर दोश्तों बहुत दिन पहले हमने आईडी कार्ड के लिए वीडियो बनाया था जिसमें हमने बताया था कि 100 या 100 से ज़्यादा आईडी कार्ड 5 या 10 मिनट के अंदर किस तरीके से बनाएं वो भी कोरल ड्रा के अंदर आप लोगों ने इस वीडियो को बहुत पसंद किया लेकिन इसमें फोटो लगाना हमने नहीं बताया था फिर उसके बाद हमने दूसरा वीडियो बनाया जिसमें हमने बताया कि इसकूल आईडी कार्ड में आसानी के साथ फोटो कैसे लगा है वो भी कोरल ड्रा में तो इन दोनों वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजेगा उपर आई बटन में भी मैं लिंक दे दूँगा थम्नेल यही है बिल्कुल यह है थम्नेल पहले वाले का कि साथ इसकूल आईडी कार्ड दस मिनट आजाएगा लेकिन इन दोनों के बाद भी एक प्राब्लम यह आ रही थी कि यह जो आईडी कार्ड थे सब अलग अलग प्रिंट होते थे जैसे एक पेज़ पे एक ही आईडी कार्ड जैसे मालिचे देखिए हमने आपको समझाने के लिए यहां पे 30 जगा पे यही कापी पे प्रिंट कर दिया है यह सब अलग अलग है तो इन सब को प्रिंट करने में दिक्कत आती थी बहुसे लोग हम से यह पूचे कि मतलब एफ और पे इसको किस तरीके से सेट किया जाए चाहिए जितना भी सेट हो तो एफ और पर किस तरीके से सेट करके इसको प्रिंट किया जा और 300 में हमने 1 को copy paste किया है लेकिन आप जब अपनी ID card बनाएंगे तो वो अलग अलग होगा तो इन सब को एक साथ किस तरीके से print करेंगे सबसे पहले आप यह करिएगा कि आपके जो ID card का size है उसको note करिएगा ठीक है इस पर click करेंगे यहां पर आपके ID card का size दिखा देगा हमने mm में किया है हम इसको inch में यहां से कर लेते हैं इस पर click करेंगे यहां पर दिखाएगा यह दिखिए 3.513 और नीचे वाला है 2.013 तो अब हम page size को भी यही करेंगे यहां पर click करने के लिए हमको यहां पर click करना पड़ेगा किसी साधे space में और यहां पर आप हम 3.513 और दूसरा कितना था हमारा 2.013 तो अब हम इसको यहां से 2.013 कर लेते हैं ठीक है ओके कर देंगे यह देखिए हमारा page size और id card size दोनों same हो गया सब में आप चेक कर लेंगे देखिए यह दूसरे पर भी तीसरे पर भी सब में यह तोड़ा सा इधर हो गया है आप एक size का बनाएंगे क्योंकि वो मेरा दूसरा size है इसलिए इसलिए हो गया उसके बाद हमको क्या करना है कि यहां पर printer देख रहे हैं Ctrl P दबाएंगे तब भी आजाएगा इस पर क्लिक करेंगे तब भी यह आ जाएगा यहां अपना printer आप select कर लिएगा जिस printer से आपको print करना है उसके बाद यहां पर print preview में आएंगे और यहां पर आएंगे तो देखि की पेज में print करना है जितना यह आ जाए तो उसके लिए हम यहां पर आएंगे यह इंपोजी इंपोजेशन ले आउट टूल इस पर क्लिक करेंगे जैसे इस पर क्लिक करेंगे देखिए यहां पर दिख रहा है कि एक यह यह एक प्रिंट होगा ऊपर आ जाईए यहां पर सा चार पांच कर देते हैं यानि कि एक पेज में 10 आईडी काड हमारा सेट हो जाएगा देखिए यहां पर पेज नंबर दिखा रहा है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस यानि एक पेपर में यह 10 आईडी काड प्रिंट होगा उसके बाद फिर आप इस पर क्लिक कर कर देख सकते हैं यह हमारा आ गया ठीक है इस तरीके से लेकिन इसको कटने के लिए यह बीच में सपेस नहीं दे रहा है जो कि हमको चाहिए Çünkü क्योंकि इसको फिर बाद में cutting भी तो करना है तो फिर तरीके से करेंगे तो उसके लिए आप फिर इसी पर क्लिक करिए नीचे वाले पर आ जागेगा इसपे क्लिक करेंगे और यहां पर आपको जीतनी gaping देनी है वहां पर डाल देंगे जैसे हम दे देते हैं यहां पर 3 mm इंटर जैसे हमने इंटर किया आप देख सकते हैं यहां पर इसने जगा छोड़ दिया इसी तरीके से इस वाले में भी देखिए यहां पर कैशी दिखा रहा है इस कैशी पर किलिक करेंगे और यहां से इसको भी हम 3 mm कर देते हैं उसके बात इंटर कर देंगे आप देख सकते हैं, यह काटने के लिए जगह दे दिया फिर उपर वाले पे क्लिक कर दीजिए PICK TOOL पे आप देख सकते हैं, आसानी से यहाँ से कटिंग हम कर सकते हैं, और यह परिंट भी हो जाएगा तो अब हमको एक एक पेट पर प्रिंट नहीं करना है उम्मीद है दोस्तों कि आप इस वीडियो को समझ गये होंगे अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक करें शेयर करें और अगर आप नए मेरे चैनल पर तो